और अब News18 India का सिलसिला उत्तर प्रदेश में आ पहुंचा है और उत्तर प्रदेश के उपमुख्यमंत्री Keshav Prasad Maurya इस वक्त हमारे साथ मौजूद हैं। बहुत बहुत स्वागत है आपका।
धन्यवाद रुबिका जी।
तीसरे चरण का चुनाव हो चुका है, क्या खबर आ रही है उत्तर प्रदेश से?
देखिए, उत्तर प्रदेश में तो एक तरफा भारतीय जनता पार्टी का कमल खिल रहा है।
हम्म,
तीसरी बार मोदी सरकार बनाने के लिए जहां भाजपा के कैंडिडेट हैं वहां भाजपा, जहां हमारे गठबंधन दल के प्रत्याशी हैं उनके प्रत्याशी बहुत बड़े-बड़े।
नंबर दीजिए ना केशव जी, कितने हैं? 80 में से कितने हैं?
मैं मानता हूं कि 80 में से 80 सीटें ही जीत पाएंगे, 81 है नहीं इसलिए 81 जीत नहीं पाएंगे।
ये तो अतिशयोक्ति अलंकार का आपने इस्तेमाल कर लिया।
नहीं, मैं अलंकार 80 नहीं तो उससे पीछे जाइए ना, 2014 में जब सपा बसपा अलग-अलग लड़े थे तब हम 73 जीते थे, और जब इस समय सपा बसपा फिर अलग लड़ रही है, भारतीय जनता पार्टी ने डबल इंजन सरकार के माध्यम से देश प्रदेश की सेवा की है और माननीय मोदी जी के नेतृत्व में देश की जो इतनी उन्नति हुई है, इसके कारण से देश का जो मतदाता विशेष तौर से गरीब
80 में से 80, पिछली बार 62 आई थी। हम्म।
माननीय मोदी जी को तीसरी बार प्रधानमंत्री की कुर्सी पर पहुंचाना चाहता है।
अच्छा, जो पिछला चरण गया है, यादव लैंड, यादव बेल्ट में हुआ है, यादव परिवार जो है मुलायम सिंह यादव के, वो पूरी ताकत झोंक चुके हैं।
आप एकदम विश्वास के साथ मानिए कि अब वो यादव परिवार की ही यादव रह गए हैं। पूरे प्रदेश में कोई उनको यादव दूसरा मिला ही नहीं जो उनके परिवार के बाहर का हो, उनको लोकसभा का प्रत्याशी उन्होंने बनाया हो। तो यादव भी भाजपा के साथ है, गैर यादव भी भाजपा के साथ है, अर्थात सबका साथ सबका विकास जो भाजपा करती है।
आप सबका साथ सबका विकास की बात कर रहे हैं, लेकिन बयानों के तीर तो गजब के चल रहे हैं। मतलब प्रभु राम पर राम गोपाल यादव की तरफ से बयान आया, उसके बाद यहाँ से आप लोगों की तरफ से बयान आया कि ये लोग आएंगे तो बाबरी मस्जिद दोबारा बन जाएगी।
देखिए, समाजवादी पार्टी और कांग्रेस पार्टी दोनों राम भक्तों की अपराधी पार्टी हैं। एक तरफ समाजवादी पार्टी की जब UP में सरकार थी तो निहत्थे राम भक्तों को अयोध्या में गोलियों से भूना गया था। दूसरी तरफ कांग्रेस है जिसने भगवान श्री राम को काल्पनिक बताने का काम किया। तीसरा, जब 22 जनवरी 2024 को 500 साल बाद रामलला अपने जन्मस्थान पर विराजमान होने वाले थे, उसका निमंत्रण गया, उसको ठुकराने का काम किया।
हम्म।
और श्री अखिलेश यादव जी या तो माफिया की कब्र पर फतिहा पढ़ने जा सकते हैं, लेकिन जो उत्तर प्रदेश के मुख्यमंत्री थे वह लोधी राजपूत समाज से आते थे, लेकिन वह सबके नेता थे, आदरणीय कल्याण सिंह जी, उनका निधन हो गया। वो 500 मीटर दूरी पर बैठे थे, विधान भवन में उनका शव रखा हुआ था, उनको पुष्पांजलि, उनको अंतिम विदा देने नहीं आए, लेकिन 500 किलोमीटर दूर गाजीपुर चले गए माफिया मुख्तार अंसारी की कब्र में फूल चढ़ाने के लिए।
आपको लगता है कि वो जो है अल्पसंख्यकों से ज़्यादा मोहब्बत करते हैं?
तुष्टीकरण की घटिया, घिनौनी, बांटो और राज्य करो की जो राजनीति है, उसका अंत श्री अखिलेश यादव जी के मुख्यमंत्री रहते हुए 2014 में UP की जनता ने कर दिया था, जब मोदी जी को पीएम बनाने के लिए सपा से UP को मुक्त कराने का संदेश तिहत्तर सांसद भाजपा के जिता करके दिया था।
नहीं, फिर उसके बाद बासठ भी तो हो गए। वो आप कहते हैं वो तुष्टिकरण कहते हैं, वो कहते हैं आप बहुसंख्यकवाद को बढ़ावा दे रहे हैं।
नहीं, अगर हम बहुसंख्यकवाद बढ़ावा देते तो हम हिंदू का साथ हिंदू का विकास कहते। वह कुछ का साथ और गुंडों का विकास करते हैं, कुछ का साथ और विशेष तौर से ओबीसी के आरक्षण को छीन करके मुस्लिमों को देने की बात करते हैं, कुछ का साथ अपराधियों का विकास करते हैं, कुछ का साथ भ्रष्टाचारियों का विकास करते हैं। तो हमारी नीति स्पष्ट है, सबका साथ सबका विकास। गरीब कल्याण की योजना, किसान कल्याण की योजना, हर घर नल से जल पहुंचाने की योजना, प्रधानमंत्री गरीब कल्याण अन्य योजना, आयुष्मान भारत योजना, सभी योजनाओं का लाभ सबको मिल रहा है और बहुत अच्छे से मिल रहा है। और उसके मन में ये बैठा है कि मोदी जी के आने के बाद विशेष तौर से इस देश के अंदर किसी जाति, किसी बिरादरी, किसी समुदाय की ये शिकायत नहीं हो सकती कि हाँ।
ये मैं बात मान गई, लेकिन कि, कि जो आप योजनाएं पहुंचाते हैं वो सलीम के घर भी जाती है और सुनील के घर भी जाती है, ये बात सच है और मैं जगह जगह जा रही हूँ, इसमें कोई दो राय नहीं है। लेकिन ऐसा क्यों है कि सलीम आपको वोट नहीं करता है? ऐसा क्यों है कि सलीम को लगता है कि आप आएंगे तो वो पाकिस्तान भेज दिया जाएगा?
देखिए, अभी इस देश के अंदर जो सपा, बसपा, कांग्रेस जैसे दलों के नाम की बीमारी है, इस बीमारी से मुक्ति के बाद इस बीमारी से भी मुक्ति मिल जाएगी। अभी उनको भाजपा का भय दिखाया जाता है, जिस भाजपा के शासन में सुरक्षा भी है, विकास भी है, जिस भाजपा के शासन में उसके जीवन के दुखों को दूर करने की योजनाएं भी हैं, उसको खौफ में लाने का काम किया जाता है। और जो पाकिस्तान की बात, भारत के अंदर रहने वाले किसी नेता की प्रशंसा अगर पाकिस्तान का कोई नेता करे तो कौन है? श्री राहुल गांधी जी हैं। और श्री राहुल गांधी जी की प्रशंसा जब उधर से होती है तो उनका छुपा हुआ एजेंडा क्या है? कर्नाटक में इन्होंने क्या किया? कर्नाटक में ओबीसी का आरक्षण छीन करके इन्होंने वोट बैंक की राजनीति के अंतर्गत मुसलमानों को दे दिया। अगर ये बात हम देश को नहीं बताएंगे कि इनका कर्नाटक मॉडल क्या है, इनका भविष्य का देश के लिए छुपा हुआ एजेंडा क्या है, तो लोग कैसे जानेंगे? हम क्यों ये कहना पड़ रहा है कि ये
नहीं, पर आप जब 80 बनाम 20 वाली बात करते हैं और फिर कहते हैं 20 में भी हमारा हिस्सा होगा, वो आप ही का बयान था ना?
नहीं, मैं तो कहता हूँ सौ में अस्सी प्रतिशत हमारा है, बीस प्रतिशत में बंटवारा है, बंटवारे में भी हमारा है, क्योंकि हम सबका साथ सबका विकास करते हैं। मोदी जी सबका साथ सबका विकास करते हैं।
ये कौन सा गणित हुआ कि 80 आपका है, 20 में भी बंटवारा है और उसमें भी हिस्सा हमारा है?
नहीं, अस्सी प्रतिशत मतदाता जो उत्तर प्रदेश और देश का है, आज वो मोदी जी को देश का प्रधानमंत्री फिर से बनाना चाहता है।
हाँ, 20% नहीं चाहता।
और इसके कारण से नहीं, बीस प्रतिशत जो चाहता, मैंने ये भी कहा है सौ में से अस्सी प्रतिशत हमारा, बीस प्रतिशत में बंटवारा, बंटवारे में भी हमारा।
जो आप सलीम और सुलीम सुनील की बात कर रही हैं, राम और रहीम की बात कर रही हैं, उसके पीछे का यही एजेंडा है कि वह जानते हैं, वो चाहते हैं कि मोदी जी अच्छे हैं, भाजपा अच्छी है, लेकिन ये जो बीच में राजनीतिक दल हैं जो तुष्टीकरण की राजनीति करते हैं, जिसके कारण पाकिस्तान बना, जो तुष्टीकरण की राजनीति करते हैं, जिससे जम्मू कश्मीर में 370 की का अनुच्छेद आया, जो तुष्टीकरण की बात करते हैं, जब सोमनाथ भगवान का मंदिर बन गया था, अगर उसी समय आज़ादी के बाद अयोध्या मथुरा काशी के मंदिर बन जाते तो आज ये बीमारी नहीं रहती।
अच्छा। हाँ। हम्म। आप सोमनाथ मंदिर का जिक्र कर रहे हैं, अयोध्या में प्रभु श्री राम की खूबसूरत जो है मूर्ति अब पूरे देश को दिख रही है।
जी
अब तो प्राण प्रतिष्ठा हो चुकी है, वो मूर्ति नहीं वो भगवान हुए। लेकिन अब बारी काशी और मथुरा की भी, आप लोग आएंगे तो काशी और मथुरा भी लाए।
देखिए, काशी और मथुरा और अयोध्या, इसको कभी भी किसी को किसी दूसरे चश्मे से नहीं देखना चाहिए। अयोध्या हिंदुओं के आस्था का केंद्र है, काशी हिंदुओं के आस्था का केंद्र है, मथुरा हिंदुओं के आस्था का केंद्र है। और जो भी राम भक्ति करता है, शिव भक्ति करता है, कृष्ण जी की भक्ति करता है, वो ये चाहता है कि यह तीनों स्थानों का जैसे अयोध्या में भव्य मंदिर बना है, वैसे काशी में भी बने, वैसे मथुरा में भी बने। मुकदमा माननीय न्यायालय के समझ विचाराधीन है। हिंदू पक्ष इंतजार कर रहा है, कृष्ण भक्त इंतजार कर रहे हैं, शिव भक्त इंतजार कर रहे हैं।
तो ये इंतज़ार अगर आपकी सरकार आती है तो वो ख़त्म होगा।
जैसे राम के राम के मंदिर के लिए राम के मंदिर के लिए जैसे न्याय हुआ है, हमें पूरा विश्वास है वैसे काशी और मथुरा के लिए भी न्याय होगा और वहाँ पर भी भव्य और दिव्य मंदिर बने।
अच्छा, राहुल गांधी अमेठी से चुनाव नहीं लड़ रहे हैं, वो रायबरेली जा रहे हैं।
भागने की आदत है उनकी, भाग गए हैं अमेठी छोड़ करके, अब रायबरेली छोड़ करके 2029 में भाग जाएंगे।
पर आपके दो उम्मीदवार आपको लगता है कि कड़ा मुकाबला कर पाएंगे?
हम 80 के 80 सीटें जब जीतने की बात कर रहे हैं तो उम्मीदवार कौन है ये कोई देख ही नहीं रहा है।
हम्म।
देश का प्रधानमंत्री बनाने के लिए अगर मतदाता को सीधे वोट दे करके मोदी जी को पीएम बनाना होता तो फिर प्रत्याशी देखते कि कौन है कौन नहीं है, लेकिन जब देश के प्रधानमंत्री बनाने के लिए सांसदों की जरूरत है तो वह अधिक से अधिक सांसद जिता करके मोदी जी को एक मजबूत भारत के लिए मजबूत प्रधानमंत्री बनाना चाहे।
हम्म। अभी एस जयशंकर ने बयान दिया है कि पीओके भारत का हिस्सा है और जल्दी पाकिस्तान को उसे सौंप देना चाहिए। आ, अगली अगली अगर आपकी सरकार आती है तो ये एजेंडे में हो?
ये ये तो ये तो 400 पार, वो तो ये एजेंडे में क्या है, जिस दिन 370 हटाने का ऐलान संसद के अंदर हुआ था उसी दिन हमारे गृह मंत्री जी ने माननीय प्रधानमंत्री जी के नेतृत्व वाली सरकार में ये कहे पीओके भारत का अभिन्न अंग है। और जब सवाल आया था कांग्रेस की ओर से आया था, उनको तो ये लगता था कि 370 हटा ही नहीं सकते, लेकिन जब हटा दिया तो पीओके पर सवाल पूछने लगे, अरे पीओके हमारा है, वहाँ भी तिरंगा फहराएंगे। और यह यही पीढ़ी देखेगी, भाजपा की सरकार में देखेगी। और 400 पार इसीलिए चाहिए कि अगर पाकिस्तान के कब्जे वाले कश्मीर में तिरंगा फहराना है तो 400 पार, सामान्य नागरिक संहिता लाना है तो 400 पार, गरीबों को अमीर बनाना है तो 400 पार, महिलाओं का सशक्तिकरण करना है तो 400 पार।
इसका मतलब ये कि आप संविधान बदल के रख लेंगे जैसा वो कह रहे हैं।
संविधान जो संविधान का पुजारी है, जो लोकतंत्र का पुजारी है, देश के इतिहास में ऐसा कोई प्रधानमंत्री है क्या जो पहली बार सांसद बनने के बाद और संसद भवन में प्रवेश करते समय सबसे पहले संसद भवन के द्वार पे, डेहरी पे माथा टेकने का काम किया।
हम्म।
संविधान की पुस्तक पर हाथ रख करके उन्होंने कहा कि यह मेरा धर्म ग्रंथ है, संविधान मेरा रामायण भी यही है, मेरे गीता भी यही है, मेरे कुरान भी यही, मेरा बाइबिल भी यही। बाबा साहब के बनाए हुए संविधान के अनुसार देश को चलाने का दस साल हमने काम किया।
हम्म। हम्म। तो आपने यहाँ खूब सारे वादे गिनाए, उसमें सबसे खूबसूरत वादा था कि तिरंगा पीओके में लहराएंगे। मैं कहूँगी इंशाअल्लाह ज़रूर वो दिन आए।
निश्चित निश्चित तौर से।
आपको खूब सारी शुभकामनाएं Keshav Prasad Maurya जी।
धन्यवाद, बहुत बहुत धन्यवाद, बहुत धन्यवाद।
तो ये थे उत्तर प्रदेश के उपमुख्यमंत्री, खुलकर अपनी बातें रखी और चैलेंज भी बाकायदा किया है। इजाजत दीजिए।